हेलो दोस्तों, खान एजुकेशन सेंटर में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे time and distance का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसमें कम से कम तीन चार क्वेश्चन आपको बताया जाएगा और इस टाइप का बहुत सारा वीडियो बनाया गया है, देख लीजिएगा। चलिए तो शुरू करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि एक कार किसी यात्रा को सात घंटा में पूरा कर लेता है। मान लेते हैं कि यहाँ से यहाँ तक का कोई यात्रा है, ए से बी तक का कोई यात्रा है, इसको एक कार सात आवर में पूरा कर लेता है, पूरा दूरी को सात घंटा में तय कर लेता है। वह यात्रा का एक तिहाई एक तिहाई चालीस किलोमीटर की गति से तथा शेष साठ किलोमीटर की गति से तय करता है। जब भी इस तरह से दो गो रहेगा ना कि एक तिहाई इतना और दूसरा इतना, तो जितना रहेगा, जैसे मान लीजिए एक तिहाई है, इसमें एक तिहाई है, तो पूरा दूरी को हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, थ्री एक्स मान लेते हैं। अगर यहाँ पे बोलता है एक चौथाई तो हम पूरा दूरी को फोर एक्स मान लेते हैं। अगर बोलता है कि आधा तो हम यहाँ पे पूरा टू एक्स मान लेते हैं। क्यों मान लेते हैं? क्योंकि इससे बनाने में बहुत आसानी होगा। तो अब हम क्या किए, पूरा दूरी को थ्री एक्स मान लिए, ठीक है। तो जब हम पूरा दूरी को थ्री एक्स मान लिए हैं तो बोला है कि इसका एक तिहाई चालीस, तो पूरा दूरी थ्री एक्स, तो एक तिहाई क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। मतलब तिहाई में से एक ठो एक्स, एक तिहाई में से एक ठो एक्स, तो एक ठो एक्स हो गया। ये आपको 40 किलोमीटर पर आवर की गति से तय करता है। उसके बाद बात करते हैं कि शेष, तो एक एक्स इधर आ गया तीन एक्स में से, तो इधर कितना बचा, टू एक्स। तो टू एक्स दूरी को कितना में तय करता है, 60 किलोमीटर पर आवर की गति से तय करता है, ठीक है। तो ये 60 किलोमीटर पर आवर की गति से हो गया। अब हम क्या करें, अब इसको आसानी से एकदम बना लीजिए। देखिए दूरी, इधर का दूरी हो गया एक्स, दूरी बट्टा चाल, चाल कितना है 40 किलोमीटर, तो दूरी बट्टा चाल इक्वल टू हो गया समय। उसके बाद एक और लिख लीजिए, ये वाला जो दिया है टू एक्स, टू एक्स मतलब दूरी और समय, इसमें चाल कितना लग रहा है साठ, तो दूरी बट्टा चाल इक्वल टू समय और दूरी बट्टा चाल इक्वल टू समय, और दोनों समय मिला के कितना दे दिया है सात घंटा, दोनों समय मिला के सात घंटा दे दिया है। लिख लिया इस तरह से, अब बस बन गया। इसको आप एलसीएम ले लीजिए, 120 आएगा, चार तिया बारह थ्री एक्स और इधर छः दूनी बारह, दो दूनी चार एक्स इक्वल टू आ जाएगा आपका सात, ठीक है। यानी कि चार तीन सेवन एक्स इक्वल टू आ गया, सेवन एक्स इक्वल टू आ गया सेवन एक्स इक्वल टू सेवन और सेवन एक्स के नीचे हो जाएगा एक सौ बीस, ये सात सात कट जाएगा, एक एक बीस उधर चल जाएगा, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा एक सौ बीस। ये एक्स का वैल्यू आया है एक सौ बीस, ताकि आंसर आया है। तो सर आंसर कैसे आएगा, तो आंसर ऐसे आएगा कि एक ठो एक्स का वैल्यू आया है 120 और आप टोटल दूरी को कितना माने हैं थ्री एक्स, तो टोटल दूरी को थ्री एक्स माने हैं तो आंसर क्या हो जाएगा थ्री एक्स। थ्री एक्स मतलब तीन गुने एक सौ बीस, तीन गुने एक सौ बीस करिएगा तो बारह चौबीस बारह तीन छत्तीस, यही आपका छत्तीस किलोमीटर आंसर है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने सात घंटा में साठ किलोमीटर की दूरी तय की, माना कि कुछ भाग आठ किलोमीटर पर आवर की गति से पैदल तथा कुछ भाग सोलह किलोमीटर पर आवर की गति से साइकिल से तय की, तो पैदल तय की गई दूरी कितना? जब भी ऐसा क्वेश्चन रहेगा ना तो पूरा जो दूरी है, पूरा जो दूरी कितना दिया हुआ है आपका, पूरा जो दूरी दिया है आपका साठ किलोमीटर। इसमें से बोल रहा है कुछ दूरी, तो कुछ दूरी को हम x मान लेते हैं कि x दूरी जो है वो पैदल तय कर रहा है। माना कि कुछ भाग आठ किलोमीटर पर की गति से पैदल, तो x दूरी मान लिए पैदल, और कितना स्पीड है आठ किलोमीटर पैदल तय कर रहा है। और जो बच गया तो कितना बचा, तो अगर x के जगह अगर दस होता तो साठ में से दस घट जाता तो पचास बचता। उसी तरह से यहाँ x है तो ये कितना हो जाएगा, जो बचा हुआ दूरी है वो हो जाएगा साठ माइनस एक्स, ठीक है, साठ में से ये x घट जाएगा। और इसका स्पीड कितना है जी, तो इसका स्पीड दिया है सोलह किलोमीटर, सोलह किलोमीटर पर आवर दिया है, ठीक है। अब दोनों में मिला के टाइम कितना लगता है, तो दोनों में मिला के टाइम लगता है सेवन आवर। तो कैसे बनाएंगे, तो देखिए इसका दूरी x बट्टा इसका चाल कितना है आठ, तो दूरी बट्टा चाल इक्वल टू समय, कुछ समय लगा। और उसके बाद ई वाला दूरी लिख लीजिए साठ माइनस एक्स, ये दूरी हो गया, और चाल कितना है सोलह किलोमीटर, तो दूरी बट्टा चाल इक्वल टू समय और दूरी बट्टा चाल इक्वल टू समय, और दोनों समय को मिला दीजिएगा ना तो आपका आ जाएगा सात घंटा। बस यही आपको बैठाना था। अगर ऐसे बैठाने सीख जाइएगा तो क्वेश्चन बनाने में टाइम एंड डिस्टेंस का कोई दिक्कत नहीं होगा, समझे। आराम से आप बना लीजिएगा और जल्दी जल्दी बन जाएगा, स्पीड से बन जाएगा। चलिए हम लोग बनाते हैं। इस दोनों को क्या करें, दोनों को सोलह और आठ का एलसीएम ले लेते हैं तो सोलह आएगा, तो आठ दूनी सोलह यानी टू एक्स और सोलह कम सोलह तो पूरा उसी तरह उतर जाएगा साठ minus x equal to seven. अब इसको लिखते हैं, टू एक्स में से एक्स घटा देंगे तो बचेगा कितना, एक्स प्लस साठ, और नीचे में कितना है सोलह, और इधर कितना है सात, ठीक है। सोलह को सात से मल्टीप्लाई करिए तो सोलह को सात से मल्टीप्लाई करिएगा तो क्या आएगा, एक्स प्लस साठ तो इसी तरह लिखा जाएगा, और ये हो जाएगा एक सौ बारह, एक सौ बारह हो गया, और एक्स ये साठ इधर जाके घट जाएगा, तो जब साठ इधर घट जाएगा तो चालीस दस पचास दो बावन बचेगा। यही बावन किलोमीटर जो दूरी है एक्स का वैल्यू है, एक्स हम माने थे पैदल वाला, तो पैदल वाला का आंसर कितना आ गया बावन किलोमीटर। अगर बोलता कि आ, साइकिल वाला का कितना है तो साठ में से बावन घटा देते, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है कि एक व्यक्ति 6 किलोमीटर पर आवर की चाल से 2 किलोमीटर की दूरी तय करता है और 4 किलोमीटर चाल से वापस आता है तो उसकी औसत चाल क्या है। जब भी ऐसा क्वेश्चन रहेगा ना कि 2 किलोमीटर की दूरी है ए से बी तक, और ये जो है छः की स्पीड से जाता है और चार की स्पीड से, इधर से छः की स्पीड से जाता है और उधर से चार की स्पीड से आता है, तो ऐसा क्वेश्चन में इस दो का कोई काम नहीं है, ठीक है। सिर्फ आपका जाने और आने का स्पीड से ही औसत स्पीड निकल जाएगा। औसत स्पीड का फॉर्मूला होता है, औसत चाल का फॉर्मूला रट लीजिएगा कि होता है इसका फॉर्मूला टू एक्स वाई बट्टा एक्स प्लस वाई, जहां एक्स इक्वल टू जाने वाला टाइम, जाने वाला स्पीड और y equal to उधर से आने वाला स्पीड। तो आने वाला स्पीड कितना है जी, तो चार किलोमीटर। थोड़ा थोड़ा फॉर्मूला याद करना पड़ेगा, समझें। तो इसको याद कर लीजिएगा कि x का मतलब हो गया कि उधर इधर से जाने वाला चाल, y का मतलब हो गया उधर से आने वाला चाल। बस इसको याद रखिएगा और ये फॉर्मूला याद रखिएगा। क्वेश्चन एकदम विद इन थर्टी सेकेंड ये बन जाएगा। कैसे बन जाएगा सर, तो देखिए इसका फॉर्मूला पुट कर लीजिए। फॉर्मूला के जगह पे छः गुने चार, अब बट्टा इधर हो गया छः चार दस, ठीक है। अब इस छः चार दस को इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा छः चौके चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस बट्टा दस यानी कि हो जाएगा आपका four point eight kilometre per hour. ये आपका औसत चाल निकल गया। एट किलोमीटर पर आवर क्या निकल गया, तो औसत चाल निकल गया। इस टाइप का क्वेश्चन और सीखना है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और जितना ज़्यादा हो सके सारा मैथ का वीडियो बनाया गया है जाके पढ़िए। धन्यवाद।